Hello everyone and welcome to property assets, जहां पे हम navi mumbai मुंबई के बेस्ट एंड बजटेड प्रॉपर्टीज़ के बारे में डिटेल्स बताते हैं। अगर आपको navi mumbai या फिर मुंबई में बजटेड प्रॉपर्टीज़ खरीदने हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, सो that हम लोग जब भी प्रॉपर्टीज़ के बारे में अपडेट्स डालें आपको आसानी से पता चले। आज के इस वीडियो में हम लोग एक प्रोजेक्ट देखने वाले हैं जो कि लोकेटेड है इन ulwe. ulwe एक बहुत ही प्राइम लोकेशन है जहाँ पे कनेक्टिविटी एंड बाकी के डेवलपमेंट आपको देखने मिलेगी। अगर आपको ulwe इस लोकेशन के बारे में जानना है तो ऊपर दिए हुए आई बटन पे क्लिक करें। आज हम लोग जो प्रोजेक्ट देखने वाले हैं उस प्रोजेक्ट का नाम है त्रिमूर्ति अपार्टमेंट्स। ये एक सिंगल बिल्डिंग प्रोजेक्ट है। यहाँ पे आप पूरे बिल्डिंग का व्यू देख सकते हो। इस तरीके से ये बिल्डिंग यहाँ पे प्रोजेक्ट में प्लान में दिखाई हुई है। अभी इस प्रोजेक्ट के जो स्पेसिफिकेशंस है वो हम लोग यहाँ पे चेक करने वाले हैं। नॉर्मली यहाँ पे फ्लोरिंग जो दी हुई है चौबीस बाय चौबीस विट्रीफाइड फ्लोरिंग है सारे रूम्स में, एंटी स्किड फ्लोरिंग है टॉयलेट एंड बाथरूम में। किचन में ग्रेनाइट प्लेटफॉर्म दिया हुआ है एस एस सिंक के साथ, डिजाइनर ग्लेज्ड टाइल्स दी हुई है। उसके बाद provision for water purifier point, door and windows की बात करें, decorative laminate main door with wooden frame दिया हुआ है, एल्यूमिनियम स्लाइडिंग विंडोज दी हुई है। इलेक्ट्रिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे क्वालिटी इलेक्ट्रिफिकेशन आपको देखने मिलेगा। वॉल्स एंड पेंट्स की बात करें तो पुट्टी फिनिश्ड इंटरनल वॉल्स यहाँ पे अवेलेबल है, acrylic paints for internal walls है, apex paints for external walls यहाँ पे दिया हुआ है। बाथ एंड डब्ल्यू सी की बात करें तो designer glaze tiles up to beam level है, branded sanitary wares of reputed make, premium quality C P fittings यहाँ पे दिए हुए हैं। Underground and overhead water tank with adequate storage capacity यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे सारे के सारे एमिनिटीज आपको यहाँ पे देखने मिलेंगे, यानी नॉर्मली एक स्टैंडर्ड जो रिक्वायरमेंट्स होती है किसी भी प्रोजेक्ट की वो यहाँ पे आपको देखने मिलेगी। उसके बाद इस प्रोजेक्ट के लोकेशन फीचर्स में आते हैं। लोकेशन फीचर्स में सबसे इम्पोर्टेंट पहला पॉइंट है दस मिनट में वॉकिंग बामन डोंगरी रेलवे स्टेशन है। उसके बाद easy access to develop nodes like Belapur, Seawoods and Vashi, यहाँ तक आप इजीली पहुंच सकते हो। उसके बाद आता है coastal road connecting Ulwe to Seawood plan by CIDCO, ये भी है। रामशेठ ठाकुर इंटरनेशनल स्पोर्ट्स यहाँ पे अवेलेबल है। Propose trans harbour link Nhava Shivdi link road यहाँ पे होने वाला है। Propose Navi Mumbai international airport यहाँ पे है, as well as highway connectivity best है and propose schools and colleges यहाँ पे अवेलेबल है। अभी इसके प्रोजेक्ट फीचर की बात करें तो ये project clear title CIDCO transfer plot है, जी प्लस सिक्स की बिल्डिंग है, exclusive one B H K and commercial shops यहाँ पे अवेलेबल है। एम्पल स्पेस फॉर पार्किंग दिया हुआ है।
एंड सारे नेशनल बैंक से यहाँ पे लोन मिल सकता है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे आते हैं, जो प्लान यहाँ पे दिया हुआ है उसके बारे में थोड़ा डिटेल चेक कर लेते हैं। फर्स्ट तो हम लोग यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर पे क्या क्या है, ग्राउंड फ्लोर का प्लान यहाँ पे चेक कर लेते हैं। यहाँ पे सामने ही चार अलग अलग कमर्शियल शॉप्स दिए हुए हैं। यहाँ पे एरिया बहुत ही बड़ा है। उसके बाद लिफ्ट एंड पार्किंग के लिए जगह दी हुई है। उसके बाद हम लोग फर्स्ट फ्लोर पे जाते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर का प्लान हमें देखने मिलेगा। इसमें का एक पर्टिकुलर जो फ्लैट है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। लाइक वन ज़ीरो फाइव का जो फ्लैट है हम लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। वन ज़ीरो फाइव में जैसे ही हम लोग एंट्री करते हैं वहाँ पे लिविंग रूम है, नौ बाय साढ़े तेरह की पूरी लिविंग रूम है। इतना बड़ा हॉल है जिसमें छज्जा दिया हुआ है। उसके बाद हम लोग किचन के साइड में जाते हैं तो साढ़े सात बाय छह का यहाँ पे किचन दिया हुआ है विथ छज्जा। एक साइड में डब्ल्यू सी है, बाथरूम है एंड उसके बाद बेडरूम आता है। बेडरूम ऑलमोस्ट नौ बाय दस का है एंड यहाँ पे भी छज्जा दिया हुआ है। सो एक अच्छा खासा स्पेस यहाँ पे हम लोगों ने दिया हुआ है। उसके बाद हम लोग पैसेज में आते हैं तो पैसेज ऑलमोस्ट पाँच मीटर वाइड इतना बड़ा यहाँ पे पैसेज दिया हुआ है। लिफ्ट है, आप पूरी डिटेल्स यहाँ पे चेक कर सकते हो एंड इसका ओरिजिनल फ्लैट का वीडियो हम लोग एंडिंग में चेक करने वाले हैं। इन the same way आप यहाँ पे सेकंड फ्लोर का प्लान चेक कर सकते हो। उसके बाद थर्ड फ्लोर का, फोर्थ फ्लोर का, सिक्स्थ एंड फिफ्थ फ्लोर का भी यहाँ पे प्लान दिया हुआ है। एंड उसके बाद फाइनली आता है ये लोकेशन कहाँ पे है इसके बारे में। तो यहाँ पे सिडको का जो मैप है ये पूरा आप चेक कर सकते हो। थर्टी टू बी में ये जो बिल्डिंग है ये लोकेटेड है। अभी ये तो थी पूरी प्रोजेक्ट की डिटेल्स जो प्लान में दिखाई थी। अभी हम लोग इसकी साइट विजिट करने वाले हैं। सो यहाँ पे चेक कर सकते हैं ये पूरा बिल्डिंग का व्यू है, आप देख सकते हो बॉटम टू टॉप चार अलग अलग शॉप्स दिए हुए हैं एंड उसके बाद जी प्लस सिक्स की ये पूरी बिल्डिंग है। इसके बाद हम लोग यहाँ पे हॉल का पूरा लुक यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ से एंट्री करने के बाद आपको पूरा हॉल का व्यू देखने मिलेगा। पूरा स्पेस आप यहाँ पे देख सकते हो। अच्छा खासा स्पेशियस ऐसा हॉल यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे हम लोगों ने प्लान में देखा था उसी तरीके से यहाँ पे हॉल दिया हुआ है। ulwe का पूरा जो आगे का एरिया है वो दिख रहा है। ये नीचे वाला जो ग्यारह मीटर का रोड है वो यहाँ से आपको दिख रहा है। एंड ये है छज्जा जो कि हॉल को अवेलेबल है, यानी एक छोटी बालकनी यहाँ पे अवेलेबल है।
हॉल के बाद हम लोग यहाँ पे किचन चेक करने वाले हैं। आप चेक कर सकते हो किचन में भी अच्छा खासा स्पेस दिया हुआ है, ग्रेनाइट का प्लेटफॉर्म दिया हुआ है एंड एस एस का सिंक दिया हुआ है। टॉप तक यहाँ पे टाइल्स दी हुई है, विट्रीफाइड टाइल्स। यहाँ पे स्लाइडिंग विंडो एंड छज्जा आपको देखने मिलेगा। उसके बाद आप बाहर का व्यू देख सकते हो। पूरा एरिया किचन का चेक कर लीजिए। इसके बाद बीच में के पैसेज में से हम यहाँ पे बेडरूम की तरफ जा रहे हैं। उसके पहले यहाँ पे डब्ल्यू सी का लुक हम लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बाथरूम दिया हुआ है, बाथरूम का पूरा लुक चेक कर लीजिए। एंड उसके बाद यहाँ पे हम लोग बेडरूम में एंट्री कर सकते हैं। बेडरूम का जो पूरा एरिया है अच्छा खासा स्पेस दिया हुआ है एंड ये साइड में छज्जा दिया हुआ है एंड बाहर का लुक हम चेक कर सकते हैं। तो ये पूरी डिटेल्स थी हमारे एक सिंगल बिल्डिंग प्रोजेक्ट की, जिसका नाम है त्रिमूर्ति अपार्टमेंट्स, जो कि लोकेटेड है इन ulwe. इस बिल्डिंग में one R K and one B H K flats available है। इन फ्लैट्स में आपको अलग अलग चार ऑप्शंस मिलेंगे। उसका पहला ऑप्शन ये है कि वन are के जिसका एरिया पाँच सौ सत्तर का है, price almost thirty six lakh twenty thousand तक जाती है। दूसरा वन बी एच के पे एरिया है वो है छह सौ सत्तर का, जिसकी price forty two lakh thirty seven thousand तक जाती है। उसके बाद तीसरा जो ऑप्शन है वन बी एच के का, उसकी साइज है छह सौ अस्सी की, जिसकी price forty two lakh ninety eight thousand तक जाती है। एंड लास्ट में सबसे बड़ा एरिया जो है वन बी एच के का वो है सिक्स एटी फाइव का, जिसकी price forty three lakh twenty nine thousand तक जाती है। ये प्राइस ऑल इंक्लूसिव में है एंड निगोशिएबल भी है। सो, अगर आपको इस प्रोजेक्ट के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए या फिर साइट विजिट शेड्यूल करनी है तो हमें नीचे दिए हुए नंबर पे कॉल करिए। कॉल के लिए या फिर व्हाट्सएप के लिए हमारा नंबर है eight three six nine triple two seven eight five. And thank you so much ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको इसी तरह ulwe की अलग अलग प्रॉपर्टीज़ के बारे में डिटेल्स चाहिए तो हमारे इस चैनल पे अलग अलग वीडियोस हम लोगों ने अपलोड किए हुए हैं, सो प्लेलिस्ट में जाकर आप वो वीडियोस चेक कर सकते हो। एंड इसी तरह अगर आपको navi mumbai में specially near by Panvel, Karanjade, Ulwe in locations में फ्लैट खरीदना है one B H K, one R K, two B H K, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड बेल नोटिफिकेशन को ऑन करिए, या फिर आप डायरेक्टली हमें कॉल कर सकते हो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे। कॉलिंग के लिए या फिर व्हाट्सएप के लिए हमारा नंबर है eight three six nine triple two seven eight five. Thank you so much ये वीडियो देखने के लिए।